हेलो साथियों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूं कि ठीक ठाक होंगे, पढ़ाई लिखाई बढ़िया चल रही। वीडियो नंबर 26 यानी 26 नंबर, एक वीडियो में एक टॉपिक वाली सीरीज में आपका स्वागत है। आज पढ़ेंगे रेशनल नंबर, स्पेशली सिर्फ और सिर्फ हम Parimey sankhya के बारे में बात करेंगे। अगले पाँच से सात मिनट इस वीडियो में बने रहना, और दोनों का डिफरेंस मैं नेक्स्ट क्लास में देख लूंगा, लेकिन आज सिर्फ Parimey sankhya के बारे में पहले जान लीजिए, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको काफ़ी चीज़ें बताई गई होंगी, बट आज हम आपको रेशनल नंबर के बारे में एक्सप्लेन करेंगे विस्तार से, ठीक है। एग्जाम्पल से ज़्यादा बेहतर समझेंगे। ये सब चीज़ें तो जो हैं वो हैं ही काम की चीज़ें हैं, इनको आप समझ लीजिए ऐसे ही। आइए सबसे पहले हम एग्जाम्पल की बात करते हैं, ठीक है। हिंदी में इधर साइड में बात करूंगा, इंग्लिश में पीछे साइड में लिखा है, जो लोग समझने चाहें इसको देख लें। Parimey sankhya जिन्हें पी अपान क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है वो Parimey sankhyaएं कहलाती हैं। इनके बारे में मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, प्यार से देखना। यहां पर कभी भी क्यू जो है वो जीरो के बराबर नहीं हो सकता, मतलब कोई भी ऐसी संख्या जिसका हर यानी डिनोमिनेटर अगर जीरो है तो वो कभी भी रेशनल नंबर नहीं हो सकती, ठीक है। ये बातें सब आपको याद रखना है सारी बस, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने नौ लिख दिया तो ये रेशनल नंबर है, नौ बटा पाँच लिख दिया ये भी रेशनल नंबर है, अगर मैंने तीन बटा सात लिख दिया तो ये भी Parimey sankhya है, और मैंने अगर जीरो बटा पाँच लिख दिया तो ये भी क्या है, Parimey sankhya है। लेकिन अगर मैंने कहीं भी भूल चूक से या कैसे भी करके भाई साहब अगर मैंने जीरो बटा पाँच की जगह पर अगर मैंने पाँच बटा जीरो लिख दिया, अब ये Parimey sankhya नहीं, हजम नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये बराबर अनंत आएगा। क्या आएगा? इन्फिनिट आएगा, अनलिमिटेड आएगा, कभी भी ये कुछ फाइनल नहीं करेगा, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में वो रेशनल नंबर नहीं होती है। क्लियर? आगे बढ़ूं? चलो ठीक है, देखते हैं। अब बात करते हैं एग्जाम्पल्स की, किस किस तरीके की रेशनल नंबर होती हैं। बाकी चीजें आप जानते हो, इरेशनल नंबर के बारे में अगले वीडियो में एक्सप्लेन कर दूंगा। जैसे 56 है तो ये एक रेशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि 56 को मैं 56 अपान वन लिख सकता हूं, जो कि पी अपान क्यू के रूप में है। आपके मन में एक डाउट आ रहा होगा कि भैया जब कोई भी भिन्न है तो आप कह रहे हो कि पी अपान क्यू के रूप का है, तो पी अपान क्यू के रूप का आखिर कौन नहीं है? देखो जैसे अगर अंडर रूट तीन लिख दिया बटा एक, इसको पी अपान क्यू के रूप का करें तो क्या है? नहीं है ना, क्योंकि इस पे वर्गमूल लगा है। अगर ये कहते कि हम under root P upon Q के रूप का है तब तो ठीक है था, क्योंकि इस पे भी रूट था, इस पे भी रूट था, बात बराबर थी। बट इस पे रूट है, इस पे नहीं है, तो ये क्या है, इसके रूप का नहीं है, सो इसे हम कर सकते हैं कि ये इसके बराबर नहीं है। और दूसरी चीज एक और भी है कि ये इसका रूट ऐसे आसानी से हट भी नहीं सकता है। क्यों? क्योंकि तीन का एक पूर्ण वर्ग, मतलब तीन संख्या जो है थ्री है वो पूर्ण वर्ग है नहीं, तो इसका वर्गमूल एक पूर्ण संख्या वैसे भी नहीं आएगा, एक अपूर्ण संख्या आएगी, तो इसको हम हटा भी नहीं सकते आसानी से, ठीक है।
तो ये क्या है? Parimey sankhya नहीं है। यानी ऐसी संख्या जिस पर कोई भी प्रकार का रूट का चिन्ह लगा, चाहे वो वर्गमूल है, घनमूल है, अगर उसको नहीं हटाया जा सकता है, मतलब हटाया जा सकने का मतलब उसको हटाने के बाद एक पूर्ण संख्या आनी चाहिए। जैसे 25 है, इस पर जो चिन्ह लगा रूट का, इसको हटा सकते हैं, इसको हटाने के बाद क्या आएगा? पांच आएगा, एक पूर्ण संख्या, एक होल नंबर आया, ठीक है, सही है। बट जैसे अगर अंडर रूट मान लो 36, इस पर वर्गमूल लगा है, इसको हटाया, प्लस माइनस छह आया, एक पूर्ण संख्या आया, ये भी सही है, ठीक है। लेकिन अगर अंडर रूट टू लिखा है, ये 1.414 आया समथिंग, ऐसे आएगा ना, मुझे बताना ऐसे आएगा ना लगभग इतना, तो ये एक पूर्ण संख्या नहीं है, this is not whole number, ये भैया पूरी नहीं है, एक तो वन है और इसी में चार भी है, जीरो पॉइंट फोर भी है, मतलब ये अधूरी है, यानी एक प्रकार से पूर्ण नहीं है, कंप्लीट नहीं है। जैसे कहते हैं ना, किसी इंसान के मान लो भगवान ना करें दो हाथ हैं, अगर किसी का आधा हाथ ना रहे तो क्या होगा, डेढ़, वन पॉइंट फाइव हाथ, वन पॉइंट फाइव हाथ क्या है, पूर्ण नहीं है, ठीक है, भगवान ना करे किसी के साथ ऐसा हो, बट मैं आपको कुछ सिखाने के लिए बता रहा हूँ, ये क्या है फिर पूर्ण नहीं है, समझ रहे हो ना। तो ये क्या चीजें हैं, रेशनल नंबर, ठीक है, समझ में आ रहा है। आगे इसमें क्या है, कह रहा है जीरो, जो कि जीरो बटा वन का दूसरा रूप है, सो जीरो भी क्या है, एक रेशनल नंबर है। यानी कोई भी संख्या जो सीधी सीधी सी संख्या के रूप में आपको दिखेंगी, चाहे वो कैसी भी हो, दो अंक की हो, आठ अंक की हो, सात अंक की हो, कितने भी अंक की हो, ये सभी Parimey sankhyaएं हैं। दूसरा जीरो जो है वो भी क्या है, एक रेशनल नंबर है, Parimey sankhya, क्योंकि जीरो बटा वन लिख सकते हैं। तीसरा, कोई भी भिन्न का रूप, चाहे वो किसी भी रूप में भिन्न में लिखा हो, कैसे भी, ऊपर गिनती छोटी हो नीचे बड़ी हो, किसी भी ढंग की हो, वो सभी क्या होती है बच्चा, Parimey sankhyaएं होती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको क्या करना है, याद करके रखना है। अगला, कोई भी संख्या जो वर्गमूल या घनमूल के रूप में है, लेकिन उसका वर्गमूल या घनमूल निकालने के बाद एक पूर्ण संख्या मिलती है, वो भी क्या है, Parimey sankhya होती है। जैसे अभी तुमको ढेर सारे एग्जाम्पल बताए। दूसरा, अगर मैंने तीन सौ तिरालीस लिखा, यहां पर घनमूल लिखा, जानते हो इसका घनमूल सात होता है, तो ये भी एक रेशनल नंबर है, Parimey sankhya है, ठीक है प्यारे, समझ रहे हो। अगर मैंने एफ ए आठ लिखा, इस पर घनमूल का चिन्ह लगाया तो ये भी दो आएगा, ये भी क्या है, एक Parimey sankhya है। लेकिन भाई साहब अगर इस पे आठ तो लिख दिया, एफ ए वर्गमूल का चिन्ह है, अब ये घनमूल जो भी आएगा इसका निकालने के बाद एक Parimey sankhya नहीं होगा, वर्गमूल निकालेंगे घनमूल नहीं, तो ये क्या आएगा, टू रूट टू आएगा। अब बताओ मामला फंस गया ना, ये पी अपान क्यू के रूप का नहीं है, तो ये Parimey sankhya नहीं है, बट ये है, ये है, ठीक है। मतलब उसको हल करने के बाद जो संख्या है वो एक पूर्ण संख्या आनी चाहिए बस। हम्म, जैसे ये सभी क्या है, होल नंबर है, पूर्ण संख्या, बट ये पूर्ण नहीं है। बात समझ गए। तो कोई भी नंबर याद रखना, कोई भी नंबर चाहे उस पर कितनी भी घात लगी हो, जैसे मान लो अगर एक संख्या मैंने ले लिया सोलह को ही तो सोलह अगर इस पे घात देखो तीन लगा दिया, अब ये रेशनल नंबर नहीं है, क्यों? ये रेशनल नंबर नहीं है, क्यों? क्योंकि तीन तीन के जोड़े बनाएँगे अगर हम, भाई साहब सोलह को हम चार बार दो गुड़े दो लिख सकते हैं, तीन तीन का जोड़ा बना लेंगे, तो ऐसी कंडीशन में इसका जो आंसर आएगा वो टू और ये रूट टू आएगा। तुम्हें क्या लगता है? तुम्हें क्या लगता है? चार थोड़ी आएगा, चार तब आता है जहां दो घात होती, ठीक है। तो ये एक Parimey sankhya नहीं है, फिर गड़बड़। हाँ, अगर इस पे चार घात हो जाएगी तो Parimey sankhya हो जाएगी, क्यों? क्योंकि फिर एक का जोड़ा बन जाएगा, दो का, सिर्फ उसका आंसर दो आएगा। ये समझ लो मैं क्या कहना चाहता हूँ, ये सोलह है ना, ये इसका आंसर दो आएगा, कब? जब यहाँ चार घात होगी, चार चार के जोड़े बनते हैं, जितने यहाँ घात होती है उतने उतने के जोड़े बनते हैं। ये भी क्या है? Parimey sankhya. ऐसी कंडीशन है तो Parimey sankhya है। अगर इस पर पांच घात लग गई, छः सात आठ घात लग गई, फिर वो गड़बड़ हो गया, फिर Parimey sankhya नहीं होगी, ठीक है, समझ रहे हो? तो बातें समझिए, सभी क्या है? Parimey sankhya है। अगला, कोई भी भिन्न जो माइनस के रूप में है, निगेटिव है, जैसे माइनस इकतीस बटा उनसठ, ये भी क्या है? Parimey sankhya है। माइनस प्लस से कोई मतलब नहीं है, कोई भी फ्रैक्शन जो कि क्या है भाई साहब, भिन्न के रूप में है, चाहे वो माइनस में है प्लस में है, सभी क्या होंगी? रेशनल नंबर होंगी, यानी Parimey sankhyaएं होंगी, ठीक है बच्चा। अगला, कोई भी संख्या जो दशमलव में है एक पूर्ण संख्या, जैसे दशमलव जीरो चार तीन चार, तो इसको मैं चौंतीस बटा दस सौ लिख सकता हूं, ये क्या है? एक Parimey sankhya है। अगर जीरो पॉइंट पांच, तो ये क्या लिख सकते हैं बच्चा? पांच बटा दस, ये भी क्या है? एक Parimey sankhya है। अगर मैंने लिखा जीरो पॉइंट आठ वन तीन, इसको मैं लिख सकता हूं eight one three upon one thousand, ये भी क्या है? एक रेशनल नंबर है। बट एक चीज और समझ लेना प्यारे, वो क्या है? अगर कहीं ऐसे लिखा है जीरो पॉइंट तीन दो एक, फिर dot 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 unlimited, कहीं कोई लिमिट नहीं, खत्म नहीं है, पता नहीं कहां तक गया है, तो ये Parimey sankhya नहीं है, यहां सावधान हो जाना, ये इरेशनल नंबर है बच्चा। क्या है बेटा? ये इरेशनल नंबर है, फिर ये रेशनल नंबर नहीं है। क्यों? क्योंकि इसका कोई लिमिट नहीं है, आगे डट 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 जा रहा है, अनंत जा रहा है, इसके कोई फ्यूचर ही नहीं, कोई भविष्य नहीं, ठीक है, समझ गए? तो ये क्या है? ये Parimey sankhya के एक अलग रूप है। मैं तुम्हें सिर्फ समझा रहा हूं, अगर लिखना चाहो तो वीडियो को थोड़ा बैक करके रोक रोक के लिख लेना, नहीं तो मिल जाएंगे सब टेलीग्राम पे PVRstudy के पीडीएफ मिल जाएगा इसका, ठीक है, एक बार मैसेज कर देना। चलो अगला, कोई भी नंबर जो माइनस में हो और दशमलव में भी हो, जैसे माइनस जीरो पॉइंट सात, तो इसको मैं लिख सकता हूं सात बटा दस माइनस में, ठीक है, माइनस सात बटा दस, तो ये भी क्या है? एक रेशनल नंबर है, माइनस लगने से कोई फर्क नहीं पड़ता इसमें, ठीक है। नीचे जैसे, जैसे देखो ये, हम्म, अगर कोई नंबर ऐसा है zero point one four one four one four one four और ये ऐसे बार बार रिपीट हो रहा है, बार बार रिपीट हो रहा है, अनंत तक जा रहा है, तब भी ये Parimey sankhya है। क्यों? क्योंकि इसमें कुछ निश्चित संख्या रिपीट हो रही बार बार, ठीक है, कुछ निश्चित संख्या रिपीट हो रही बार बार, तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, 0.14 के ऊपर बार लगा सकते हैं। और ऐसी बार वाली सभी संख्या क्या होती हैं, रेशनल नंबर होती हैं, याद रखना, ठीक है। जैसे अगर 0.7 है, 7 के ऊपर बार लगा है तो इसका मतलब है इसका आंसर आएगा सात बटा नौ, ठीक है। अगर जीरो पॉइंट कहीं पाँच लिखा है, पाँच के ऊपर बार लगा है, इसका मतलब है पाँच बटा नौ, ये बात समझ के चलना, ठीक है। तो प्यारे ये क्या होगा, ये सभी रेशनल नंबर होती हैं, यानी Parimey sankhyaएं होती हैं। लेकिन ध्यान रहे इसी में अगर ये zero point five one three two one seven nine one seven six five ऐसे है, अब ये Parimey sankhya नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें कुछ आता पता नहीं क्या रिपीट हो रहा है क्या नहीं रिपीट हो रहा है, ठीक है। लेकिन अगर ये एक सिस्टम से रिपीट होता है, देखो यहाँ पे अगर ये एक सिस्टम से रिपीट होता है प्यारे भैया, जैसे देखो four one four one four, भाई इसको तो एक बार लिखा था ना, three two three two three two three two three two three two three two, ऐसे सिस्टम से अगर ये रिपीट हो रहा है तो ये रेशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि बराबर इसको मैं लिख सकता हूँ थ्री टू के ऊपर बार, समझ गए ना। इसमें किसी को कोई डाउट दिक्कत नहीं ना, बस यही सारी है रेशनल नंबर। जितना इनको बताऊं उतना ही कम है, इनका गुणगान जितना करो उतना ही कम है जनाब। यहाँ पे देखो कुछ सारी चीजें यहाँ बची भी रह गई रेशनल नंबर के बारे में, ठीक है। इनको देख लीजिए, वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा है, आगे इसके नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। धन्यवाद। कमेंट करके मुझे बताना अगर अगला टॉपिक कुछ और चाहते हो, इसमें कोई कमी रह गई, कुछ और पूछना है तो मुझे बताइएगा, जिससे मैं इसके आगे बढ़ा सकूं, क्योंकि छोटी-छोटी वीडियो में बहुत कुछ एक्सप्लेन नहीं हो सकता। ये ganit है, पूरी जिंदगी सीखी जाती है, इंसान पैदा होता है जन्मतिथि ganit में लिखी जाती है, बच्चा बोल नहीं पाता है फिर वो ganit में क्या करता है।